Hello guys, good morning to all of you. Welcome to Learn with Laxmi Sharma. आज है 6 जून 2023, जिसमें हम आज के टॉप 20 करंट अफेयर्स कवर करेंगे। इन टॉप 20 क्वेश्चंस के डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ साथ इसके एडिशनल फैक्ट्स और इससे रिलेटेड एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको कवर कराऊंगी। और इस वीडियो की PDF आप इसके डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये मेरा टेलीग्राम का चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। इस चैनल पर भी आपको daily current affairs की PDF मिल जाएगी। और ये मेरा फेसबुक और इंस्टाग्राम का पेज है, आप इसे भी फॉलो कर सकते हो। सो गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को। Our first question is, when was World Environment Day celebrated? विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया? इसका आंसर है ऑप्शन ए, फिफ्थ जून। हर साल 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेट किया जाता है। इस डे को एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन को लेकर अवेयर करने के लिए सेलिब्रेट किया जाता है और पहली बार इस डे को 5 जून 1973 में सेलिब्रेट किया गया था। और इस डे की 2023 में थीम रखी गई है beat plastic pollution. Next question is, recently Sulochana Didi passed away, she was. हाल ही में सुलोचना दीदी का निधन हो गया है, वे क्या थी? इसका आंसर है ऑप्शन सी, एक्ट्रेस। सुलोचना लटकर ये सुलोचना दीदी के नाम से फेमस थी। ये एक मराठी और हिंदी वेटरन एक्ट्रेस थी जिनका हाल ही में निधन हो गया है। इन्होंने अपना करियर 1946 में भालजी पेंधारकर की ससुरवास फिल्म से की थी और 1999 में इन्हें पद्मश्री अवार्ड दिया गया था। इसके अलावा इन्हें 2009 में महाराष्ट्र भूषण अवार्ड भी दिया गया था। Next question is, Indian American Ajay Banga took charge as the president of dash. भारतीय अमेरिकी अजय बंगा ने इनमें से किसके अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है? इसका आंसर है option D, World Bank. Ajay Banga ये पहले ऐसे इंडियन अमेरिकन हैं जिन्हें वर्ल्ड बैंक का प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है। इन्होंने डेविड मालपास को रिप्लेस किया है और अब ये वर्ल्ड बैंक के फोर्टीन प्रेसिडेंट बनाए गए हैं, जिनका टर्म होगा 5 साल। इस पोस्ट को ज्वाइन करने से पहले ये मास्टर कार्ड के प्रेसिडेंट एंड सीईओ थे। अजय बंगा को 2016 में पद्मश्री दिया गया था और 2019 में एलिस आइसलैंड मेडल से नवाजा गया था। Next question is, India's first zero carbon village is being developed in which city? Bharat का पहला शून्य कार्बन गांव किस शहर में विकसित किया जा रहा है? इसका आंसर है ऑप्शन बी, भिवंडी। इंडिया के पहले कार्बन फ्री विलेज को महाराष्ट्र के थाने डिस्ट्रिक्ट के भिवंडी तालुका में डेवलप किया जा रहा है और इस विलेज के अलावा 121 ट्राइबल विलेजेस को यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा मॉडल विलेज बनाया जा रहा है। मॉडल विलेज का मतलब है यहाँ हर तरह की फैसिलिटी दी जाएगी, जैसे टेक्नोलॉजी, पानी का कनेक्शन या फिर ग्रीन एनर्जी यूज किया जाएगा। इससे पहले पाली विलेज जो जम्मू में है, ये इंडिया की पहली कार्बन फ्री पंचायत बनी थी। हमारा अगला क्वेश्चन है, Who will head the committee set up for probing Manipur violence? Manipur हिंसा की जांच के लिए गठित समिति का प्रमुख कौन होगा? इसका आंसर है ऑप्शन डी अजय लांबा। अभी मणिपुर में जो वायलेंस चल रहा है, जिसमें मैती कम्युनिटी को एसटी लिस्ट में डालने के लिए बात की जा रही है, जिसकी वजह से अदर कम्युनिटीज प्रोटेस्ट कर रही है, वायलेंस कर रही है, अब इसके लिए एक थ्री मेंबर की कमीशन बनाई जाएगी जो इस वायलेंस को इन्वेस्टिगेट करेगी। इस कमेटी को गुवाहाटी हाईकोर्ट के former chief justice Ajay Lamba head करेंगे। इनके अलावा इस कमेटी में दो और मेंबर्स हैं जो इस मणिपुर वायलेंस को इन्वेस्टिगेट करेंगे। इनमें शामिल है आईएएस ऑफिसर हिमांशु शेखर दास और दूसरे हैं आईपीएस ऑफिसर आलोका प्रभाकर। मणिपुर इसके कैपिटल है इम्फाल, इसके चीफ मिनिस्टर है एन बीरेन सिंह, इसके गवर्नर है अनुसुईया उइके और मणिपुर का ऑफिशियल एनिमल है संगाई। Next question is who won the 2023 Thailand Open? 2023 का थाईलैंड ओपन किसने जीता? इसका आंसर है option A An Se Young. An Se Young ये साउथ कोरिया के प्लेयर हैं जिन्होंने इस साल 2023 का वुमेन्स थाईलैंड ओपन का टाइटल जीता है। इन्होंने इस चैंपियनशिप के फाइनल में बिंजियाओ को हराया है और ये इनका अब तक का फिफ्टींथ टाइटल है। इनके अलावा मेंस कैटेगरी में ये टाइटल कुनलावत विदितसरन ने जीता है और ये अब तक के फोर्थ थाईमैन बन चुके हैं जिन्होंने इस टूर्नामेंट को जीता है। इसके अलावा इन्होंने थाईलैंड का first gold medal of the day भी जीता है और इस साल के थाईलैंड ओपन टूर्नामेंट को थाईलैंड के बैंकॉक के हुआ मार्क इंडोर स्टेडियम में खेला गया था। Next question is recently Gufi Paintal passed away, he was. हाल ही में गूफी पेंटल का निधन हो गया है, वे क्या थे? इसका आंसर है option B actor. Gufi Paintal ये एक वेटरन एक्टर थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। इन्होंने लगभग 300 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया है और ये महाभारत के शकुनी कैरेक्टर के लिए फेमस थे। Next question is who won the 2023 Spanish Grand Prix? 2023 का स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता? इसका आंसर है option C Max Verstappen. Max Verstappen ये रेडबुल के फार्मूला वन के ड्राइवर हैं जिन्होंने इस साल 2023 का स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स अवार्ड जीता है। Next question is where has the third health working group meeting begun? तीसरी स्वास्थ्य कार्य समूह की बैठक कहाँ शुरू हुई है? इसका आंसर है option D Hyderabad. G twenty के हेल्थ वर्किंग ग्रुप की मीटिंग 4 जून से 6 जून तक आयोजित की जाएगी। इस मीटिंग को तेलंगाना के हैदराबाद में कंडक्ट किया जाएगा। इस मीटिंग को union tourism minister G Kishan Reddy ने इनॉग्रेट किया है, जिन्होंने ये भी बात कही है कि 2030 तक इंडिया में सभी के लिए हेल्थ केयर प्रोवाइड किया जाएगा। जी ट्वेंटी इसे ग्रुप ट्वेंटी भी कहते हैं, जिसमें 19 कंट्रीज और एक यूरोपियन यूनियन शामिल है। इसे 26 सितंबर 1999 को फाउंड किया गया था। Next question is central government imposed stock limits on tur, urad dal till dash. केंद्र सरकार ने तूर और उड़द दाल पर कब तक स्टॉक सीमा लगाई है?
इसका आंसर है ऑप्शन सी 31 अक्टूबर। सेंट्रल गवर्नमेंट ने तूर और उड़द दाल के प्राइस के बढ़ने के कारण इसके स्टॉक लिमिट को इम्पोज किया है, जिसे 31 अक्टूबर 2023 तक इम्पोज किया गया है। इसमें होलसेलर, रिटेलर्स, इंपोर्टर्स और मिलर्स के लिए स्टॉक लिमिट की गई है, जिसमें इस ऑर्डर के अकॉर्डिंग होलसेलर्स के लिए तूर और उड़द दाल दोनों को 200 टन तक स्टॉक रखना है, जबकि रिटेलर्स को ये 5 टन तक स्टॉक रखना है और जो बिग रिटेलर्स है उनके लिए 200 टन स्टॉक लिमिट की गई है। Next question is, which state government has signed an MOU with Bajaj Finserv to invest rupees 5000 crore? किस राज्य सरकार ने 5000 करोड़ रुपए के निवेश के लिए बजाज फिनसर्व के साथ समझौता किया है? इसका आंसर है ऑप्शन डी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने बजाज फिनसर्व के साथ एक अग्रीमेंट साइन किया है, जिसमें यह महाराष्ट्र के पुणे में 5000 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेगी। इस इन्वेस्टमेंट से लगभग 40,000 जॉब्स क्रिएट होंगे। इस प्रोजेक्ट के अंडर पुणे को फाइनेंशियल सेंटर डेवलप किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर ग्रीन सॉल्यूशन पर भी काम किया जाएगा। बजाज फिनसर्व इसे 30 अप्रैल 2007 में फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर महाराष्ट्र के पुणे में है। इसके चेयरमैन एंड एमडी हैं Sanjeev Bajaj. Next question is, name the athlete who won gold medal at the Bishkek ranking series. उस एथलीट का नाम बताइए जिसने बिश्केक रैंकिंग सीरीज में स्वर्ण पदक जीता है। इसका आंसर है ऑप्शन ए मनीषा। मनीषा ने बिश्केक रैंकिंग सीरीज में गोल्ड मेडल जीता है और इस टूर्नामेंट में ये इंडिया का पहला गोल्ड मेडल है। इन्होंने ये गोल्ड मेडल 65 केजी कैटेगरी में जीता है। इनके अलावा रितिका ने विमेंस के 72 केजी के कैटेगरी में सिल्वर मेडल जीता है, जबकि सरिता मोर इन्होंने 59 केजी के कैटेगरी में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। और इस टूर्नामेंट में मेंस की कैटेगरी में मंजीत ने 55 केजी के कैटेगरी में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ये टूर्नामेंट किर्गिस्तान में आयोजित की गई थी। Next question is, who has been elected as the 78th president of UNGA? UNGA के 78वें अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? इसका आंसर है option D Dennis Francis. Dennis Francis को यूएनजीए यानी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का 78 प्रेसिडेंट इलेक्ट किया गया है। इन्हें इस पोस्ट के लिए यूनाइटेड नेशन के 193 मेंबर्स स्टेट ने इलेक्ट किया है। यूएनजीए इसे 1945 में फाउंड किया गया था और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। Next question is, as per the NIRF rankings 2023, which IIT has topped the list? NIRF ranking 2023 के अनुसार किस आईआईटी ने सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? इसका आंसर है option C IIT Madras. Union government ने 2023 की नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क रिलीज किया है, जिसमें IIT Madras overall higher education institution में टॉप आई है। आईआईटी मद्रास के बाद सेकंड पोजीशन पर है Indian Institute of Science Bengaluru, third आई है आईआईटी दिल्ली, फोर्थ आई है आईआईटी बॉम्बे एंड फिफ्थ पोजीशन पर है आईआईटी कानपुर। इस साल 2023 में एनआईआरएफ की एट्थ एडिशन कंडक्ट की गई थी, जिसमें आईआईटी मद्रास ने टॉप किया है। आईआईटी मद्रास इसे 1959 में फाउंड किया गया था और इसके डायरेक्टर है professor V Kamakoti. Next question is who has been appointed as the brand ambassador for Wrangler brand? Wrangler brand के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन बी स्मृति मंधाना। स्मृति मंधाना ये इंडियन बैटर है जिन्हें रैंगलर ब्रांड का ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है। रैंगलर ये क्लोथिंग ब्रांड कंपनी है जो एक टर्टल ओमनी प्राइवेट लिमिटेड की सब्सिडियरी कंपनी है। Next question is which football player recently announced retirement from football? किस फुटबॉल खिलाड़ी ने हाल ही में फुटबॉल से रिटायरमेंट की घोषणा की है? इसका आंसर है option D Zlatan Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic ये एक स्वीडिश फुटबॉलर है जिन्होंने हाल ही में फुटबॉल से रिटायरमेंट की अनाउंसमेंट की है। इन्होंने 1999 में अपना डेब्यू माल्मो एफएफ से किया था और इन्होंने बहुत सारे फुटबॉल क्लब्स को रिप्रेजेंट किया था, जिसमें एजेक्स, जुवेंटस, बार्सिलोना, पीएसजी और मैनचेस्टर यूनाइटेड शामिल है। हमारा अगला क्वेश्चन है, Tata group will build rupees thirteen thousand crore lithium ion cell factory in dash. Tata समूह कहाँ पर तेरह हजार करोड़ रुपए की लिथियम आयन सेल फैक्ट्री का निर्माण करेगी? इसका आंसर है option A Gujarat. Tata group की subsidiary company Agratas energy storage solution ने गुजरात गवर्नमेंट के साथ एक अग्रीमेंट साइन किया है, जिसमें ये गुजरात में एक lithium ion cell manufacturing plant setup करेगी। इस प्रोजेक्ट के लिए इनिशियली इसमें तेरह हजार करोड़ रुपए इन्वेस्ट किया जाएगा और इस प्लांट की कैपेसिटी होगी बीस गीगावाट और ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट से लगभग तेरह हजार लोगों को जॉब मिलेगी। टाटा ग्रुप इसे 1868 में फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके चेयरमैन है Natarajan Chandrasekaran. Next question is who has been appointed as head of consumer lending of Bharat Pay? Bharat Pay के उपभोक्ता ऋण प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन सी कोहिनूर विश्वास। कोहिनूर विश्वास को भारत पे के कंज्यूमर लेंडिंग बिजनेस का हेड बनाया गया है। इस पोस्ट को ज्वाइन करने से पहले ये आईसीआईसीआई बैंक में क्रेडिट कार्ड पोर्टफोलियो के हेड थे और अब इन्हें भारत पे में कंज्यूमर लेंडिंग बिजनेस का हेड बनाया गया है। भारत पे इसे 2018 में फाउंड किया गया था और इस और इसके सीईओ हैं Suhail Sameer. Next question is which medical and law institute is the best institute as per the latest ranking? Latest ranking के अनुसार कौन सा चिकित्सा और कानून संस्थान सबसे अच्छा संस्थान बना है? इसका आंसर है option A National Law School of India University Bengaluru. NIRF के लेटेस्ट रैंकिंग के according National Law School of India University Bengaluru ये इंडिया की बेस्ट लॉ इंस्टीट्यूट बनी है। इसके बाद है दिल्ली का नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी, थर्ड आई है हैदराबाद की NALSAR university of law और फोर्थ पोजीशन पर है कोलकाता की West Bengal National University of Judicial Sciences. NIRF इसे 29 सितंबर 2015 को फाउंड किया गया था। Next question is which Indian Institute of Management has topped in the latest ranking? Latest ranking में किस भारतीय प्रबंधन संस्थान ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? इसका आंसर है ऑप्शन बी IIM Ahmedabad. NIRF की 2023 के लेटेस्ट रैंकिंग के according Indian Institute of Management Ahmedabad top आई है और ये इंडिया की बेस्ट मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट बनी है। इसके बाद है IIM Bangalore, थर्ड पोजीशन पर है IIM Kozhikode, फोर्थ आई है IIM Calcutta, फिफ्थ पोजीशन पर है IIM Delhi और सिक्स्थ पोजीशन पर है IIM Lucknow. ये इंडिया के टॉप 6 मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट है। सो गाइस, ये थे आज के टॉप 20 क्वेश्चंस। Now it's time for quiz. ये प्रीवियस सेशन का क्वेश्चन है जिसका आंसर था ऑप्शन ए। अगले क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। So the question is who has won the US spelling bee contest for 2023? 2023 की यूएस स्पेलिंग बी प्रतियोगिता किसने जीती है? Your options are Vikrant Chintaboina, Shraddha Racham Reddy, Arth Dalsania या option D Dev Shah. So guys, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching guys and have a good day. Bye bye.